गुड मॉर्निं स्टूडेंट आपका बीए फर्स्ट एर एंड बीए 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 सेटिंड एर क्लास में युका आइटम है तो बच्ची आज हम करेंगे न्यू टॉपिक चंजर गुप्त प्रतम पहले हमें पढ़ा था ना कि जैसे सिंदू सब्धाद्या सब्धर उसके बा मैं चंद्रगुप्त मॉर्या फिर आइड़ चंद्रगुप्त प्रतम ये बुप्त बंस है और ये आईड़ चंद्रगुप्त बंस है एक चंद्रगुप्त बंस है एक चंद्रगुप्त मॉर्या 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 मॉर्य तो इस नम्राजय के ध्रापना आप उसमें योग्या जे वाले तीन फाशिक में थे श्री गुप्त रड़वत का जाव चंदबत ब्रणप्रत वचे इन तीनों में बारे में हमें ज्यादा जानकारी नहीं मिलती है इन दुप्त पे श्री गुप्त रड़वत कच के बारे में तो बहुत कम जानकारी मिलती है चंदबुप्त प्रत्न के बारे में उन्हें खोड़ी बहुत जानकारी मिलती है तो जो आज हमारब आरपी के वो है चंद्र गुपता फ्रतुं के बारे में पीर पहले हम उन्में फिक ऩ shooting सथी उसमें परते हैं तो युक्में पेहला साशिट आएगा श्री गुपता कोन आएगा शृरी बुपता तो बचे एककर अगर सिरी था उसने ःभ्पोटांश्टी ठापना की थी। कप की थी 204 सिर्मय कू फोटी की थी और बुष्टमन्शिर थापना इसमें की थी मगद राजमें कहां की थी मगद राजमें और इनुने एक पादि भी धार्ण की थी महाराजापुपादी भी शिरीगुथ ने धारा की थी यहां का शौट पस्चत गन सकता है और कुछ भी धाने का कुछी यह विचार है जबाना है कि जो श्रीगुथ था बहुत सक अंत्र साशक नहीं था इसमें महाराज की थार्ण की नेता वो महाराज दिराज की थार्ण कर सकता था और जो श्रीगुथ था उसने 280, 240 से लेकर 230 साच पस्चत साशन की थार्ण की थार्ण करते हैं बर्टवुथ कर्चके मारे में बर्टवुथ कर्चके यह कहता श्रीगुथ का उप्त्रा दिखारी माना जाते हैं और इनके साशन काने की बात करें तो यह उने साशन कीया था 280 से लेकर 319 इसी तत्व, 280 से लेकर 319, 319, 280 से 319 तत्यों ने साशन कीया था आप रहा जाता है कि इनुमें भी महाराश्य उपादी की धारा की थी गुप्तमच की शिलोलेखो में कहा जाता है कि जो भटूद कर्चदा उसने अपने नाम की आगे या पीछे गुप्त शबद नहीं लिगवाज़ा की उनकारा इसके अपने नाम के साथ गुप्त शबद का प्रयोग नहीं ही आपा दिया तो इसके प्राशिकार में गुप्तमच की शक्ति और समान में कोई खास रधी नहीं हुई तो जो चंद्रगुप्त शक्ति प्रत्म की बारीमें तो जो चंद्रगुप्त था वो पैला साशक्ति था जो गटोच गत्त का उस्वारी गटोच कच के भार किया था चर्द गुपतर जब राज गत्ते पर बैठा था उसने 32 सुस्भी सिभासन खासी किया था और उसने सिभासन पर बैठे के साथ ही गुपत बंश्च ने युग में परवेश कर लिया था युपमें परवेश कर लिया और उसने प्युम्धो से प्राप्तरा जया का और भी अधित सता के रिचक को दिशने document रत्र कुदि कर लिया का कि मी तो बीजिस्वी सेरे करती है, तो पैट्रीस इस्वी बत्रिमोंने साश्र, कि आदा कितने साल, पंधा सोशिरोंने साश्र, कि आदा यहां तक आपको थे, चंदरफे महराजा दिराज की उपाधिभाराई किजि कौन सा टैटर्यम लिया हो था टार कोऊ महराजा दिराज तो इस महाराय अज़ार सी बाती से हम यह ग्यार कर सकते हैं कि वो अपने पिता और दादा से भी अधुर्णु शक्तिशाली स्राशक था और उसके स्राशन कितने से कितने तक किया था तैंज्वां अपने रसफ़ाव ग्यारा से कितने विवारे पिता तक किया खाशक रेखreiben दा कितने शुक्तिशेस कितने पिवड़ेशन कितने से अकड़ अधुर्णू शेलियों कि विवाशन कितने ग्यारा था तो उन्होंने रिच्वी बंच की राज्टमारी जो रिच्वी बंच की मुख्या की बेटी थी उसना था कुमार देवी उसके साथ विवायत और इस विवायत संबंध से जो चंदधुत मौरेयना वागया था जन्मगा रुखा था और प्रसितितिहार का श्री एंट गुष्ट की उससारों ने कहा था कि इस विलाव से गुप्त परिवार की कुमांता का श्री दिश होता है जिसके के लिशियों के साथ विवायत संबंधों के साथ उनकी महात और भी बढ़वे लगी ही क्योंके जो कुमार देवी के विवायत पर जो लिशी मंतिर ने पार्ट पुत्र का शिक्र दहेज ने चंदधुत प्रतुं को दिया साथिया तो उसके बाद जो चंदधुत प्रत ने जो सिके चलाए कि उसने उसने अपने नाम की साथ सथ कुमार देवी की जी तब भी अंकित करवायत है और उनका नाम भी इंजिवरों परंकित करवाया रहा और इस भी बाद की बात करें तो प्रता है कि जेजवा इतना में तब दुफ्राणा के इसकी इस पत्री से कुमार देवी से सुन्धुत पुत्र पैदा हुआ जो अपने आंको जब वो सम्राण पड़ा था तो भी अपने पुलिश की दूरतर के हराम के हरामे में या कहने मे गर्म हैसूस करता थी तीसरा हम हमके करते हैं कि उनका जो राजय का वितार कहन से कहता था तो जो जब वो अरेया का इंपाया तो पाटिक से कोच पथा हो ने का कि राजय रिजार किया था उनके राजय समें बहुत पाट रेकितर के शेतर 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 से कुछी थी हाथ करने के इसार बंगार और विशारी तक भी उसनादो राजया फैला पथा या मित्री था और अगर हम बात करें पुराश में किफ्ट लोगूं के फ्राज जो चंद्रुत प्रतु का राजय था बंगा नदी के थे नाया प्रियां तक भी रिख रिखा था खिराज में बात करते हैं कि उन्हें एक संबच लाय था शेतर के शिश का नाक्रा गुप्थ संबच तो उसने गुप्थ संबच लाय थो कि जो यह संबच लाय थारे चुबीत बरबरी में तीन सबीच इसवी को चुलाया गया था और इससे थी चबित भर्परी तीन सबीच इसवी से इस समध का रहा होता है और अने में सबी गुप्त शाष्कों ने इसी समध को आगे चुलाया जाए तो यह था जंदनुप्त प्रत्व के बारे में कल हम करेंगे आगे ने प्रत्वक्त प्रत्व के बारे में क्यों है क्यों मच्यों है